Hello friends, welcome to my study fit of physical education channel. दोस्तों, यह practice नंबर 21 है और मैं MP वर्ग two three, UP TGT PGT, UPLTGREAD, BPSC TRE4, चाहे किसी भी स्टेट का Physical Education का प्रिपरेशन कर रहे हैं, डेली बेसिस से मेरे चैनल पर प्रैक्टिस कर सकते हैं। और थ्योरी सेशन के लिए चैनल के Playlist में जाइए, सभी थ्योरी को मैंने अच्छे से कंप्लीट कराया हुआ है। तो दोस्तों चलते हैं आज के वीडियो की तरफ। दोस्तों धैर्यपूर्वक रेगुलरली कंसिस्टेंसी बना करके जरूर देखिए, तभी आपको सफलता मिलेगी। और जिस भी क्वेश्चंस में डाउट रहता है, मैं अगले वीडियो में आपको डाउट क्लियर करा देती हूँ। जैसा कि पिछले वीडियो में आ, किसी ने कमेंट किया हुआ है कि खो खो फेडरेशन ऑफ इंडिया की स्थापना 1955 में हुआ है। तो दोस्तों पता है कि 1955 में हुआ है, बट आपके बुक में 1960 दिया हुआ है, लेकिन ऑप्शन में जब 1955 रहे ही ना, तो आप क्या लगाएंगे, 1960 ही लगाएंगे। तो 1955 और 1960 दोनों उसे माना गया है, बट जो ऑप्शन मैंने बताया हुआ है कल के जो, अ, क्वेश्चंस है उसमें 1955 ऑप्शन ही नहीं है। और ये क्वेश्चन पूछा गया था आपका kho kho federation of India exam में, और उसमें आपका ऑप्शन ही नहीं था 1955, तो 1960 माना जाता है। तो याद रखिएगा, जो खो खो फेडरेशन ऑफ इंडिया की बा-, बात करें तो दोनों ऑप्शन दिया रहे 1955 1960, तो 1955 में टिक कीजिएगा। जब 1955 दिया ही ना रहे तब वहाँ पे 1960 ठीक हो जाएगा। तो चलते हैं आज के क्वेश्चन की तरफ। क्वेश्चन नंबर 1 है, प्रेरणा कितने प्रकार की होती है? How many type of motivation are there. तो दोस्तों मोटिवेशन यानी प्रेरणा दो प्रकार की होती है। एक होती है आंतरिक या प्राथमिक अभिप्राय, जिसे हम इंटरनल मोटिवेशन बोलते हैं। दूसरा होता है द्वितीयक या सेकेंडरी मोटिवेशन, जिसे हम एक्सटर्नल मोटिवेशन कहते हैं। जो प्राथमिक या इंटरनल मोटिवेशन होता है वो जन्म से विद्यमान होता है, जैसे भूख, प्यास, दर्द, मुक्ति, नींद, आराम। और जो भी आप करना चाहते हैं आपके अंतर आंतरिक प्रेरणा से होकर आप करते हैं तो उसका रिजल्ट हमेशा प-, अच्छा रहता है। द्वितीय प्रेरणा में सेकेंडरी होते हैं जो जन्म के विद्यमान नहीं होते, अपितु जन्म के पश्चात धीरे धीरे अपना रूप ले-, रूप लेते हैं, जैसे अपनत्व की भावना, आ, प्यार की आवश्यकता एंड संरक्षण की आवश्यकता, समाज में पहचान की आवश्यकता, ये एक्सटर्नल मोटिवेशन है। क्वेश्चन नंबर 2 है, लिम्बाराम का संबंध है। तो दोस्तों लिम्बाराम का संबंध जो है तीरंदाजी यानी कि आर्चरी से है। और लिम्बाराम वर्ष 1991 में खेल क्षेत्र के प्रतिष्ठित सम्मान अर्जुन पुरस्कार से सम्मानित किया गया था। इन्होंने वर्ष 1992 में बीजिंग एशियाड चैंपियनशिप में स्वर्ण पदक प्राप्त किया था, याद रखिएगा। क्वेश्चन नंबर 3 है, माइलो जिसने प्राचीन ओलंपिक खेलों में 6 बार भाग लिया वह खिलाड़ी था, तो वह रेसलिंग खिलाड़ी था यानी कुश्ती का। क्वेश्चन नंबर फोर है, प्रथम एशियाई खेलों में भारत का स्थान क्या था? दोस्तों यह क्वेश्चन पूछ सकता है। तो प्रथम एशियाई खेल जो है वह मार्च उन्नीस सौ इक्यावन नई दिल्ली में हुआ था, जिसमें प्रथम स्थान जापान का था साठ पदक के साथ और भारत का दूसरा स्थान इक्यावन पदक के साथ था। भारत का कौन सा स्थान था? तो दूसरा आपका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। और भारत ने पंद्रह स्वर्ण, सोलह रजत और बीस कांस्य पदक, कुल इक्यावन पदक हासिल किए थे। और दोस्तों जो उन्नीसवां एशियाई खेल 2022 है वो कोविड नाइन्टीन के कारण एक साल स्थगित कर दिया गया था, जो उन्नीसवां एशियाई एशियन गेम 2023 में हांगझोउ चीन में संपन्न हुआ और जिसका विजेता जो है वह चीन हुआ तीन सौ बयासी कुल पदक के साथ, जबकि भारत का स्थान 2023 में चौथा स्थान है, जिसमें 28 स्वर्ण, अड़तीस रजत, इकतालीस कांस्य पदक, कुल 107 पदक जीता हुआ है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अभिजीत गुप्ता का संबंध किससे है? Abhijit Gupta is related to. तो दोस्तों अभिजीत गुप्ता जो है वो शतरंज यानी चेस के खिलाड़ी हैं। शतरंज यानी चेस के खिलाड़ी हैं। वे वर्ष 2002 में मात्र 13 वर्ष और 10 दिन की उम्र में, कितना? 13 वर्ष और 10 दिन की उम्र में राष्ट्रीय जूनियर अंडर 19 शतरंज चैंपियन बन गए थे। क्वेश्चन नंबर सिक्स है, जिन व्यक्तियों में रक्तचाप का पठन एम एम एच जी से ऊपर होता है उन्हें उच्च रक्तचाप का मरीज माना जाता है। जैसा कि आप जानते हैं जो हमारा सामान्य रक्तचाप होता है 120-80 होता है, यानी कि हाई आपका 120, लो आपका 80। तो 120 जाने का और 120 आने का। जब बायां निलय जो है संकुचित होता है, यानी सिस्टोलिक जो निलय के संकुचन और प्रकुंचन यानी सिस्टोलिक और डायस्टोलिक होता है, तो उसका जो दबाव धमनियों पर पड़ता है उसी को हम रक्तचाप कहते हैं। जब बायां निलय संकुचित होता है, कंट्रैक्ट होता है, सिस्टोलिक होता है, तो उस समय जो दाब धमनियों पर पड़ता है उसको हम सिस्टोलिक ब्लड प्रेशर कहते हैं, जो 120 होता है। और जब बायां निलय जो है शिथिलन अवस्था में होता है, यानी कि अलिंद से जो है बाएं अलिंद से रक्त बाएं निलय में आता है, उस कंडीशन में जो दाब धमनियों पर पड़ता है उसे डायस्टोलिक ब्लड प्रेशर कहते हैं, जिसका मान 80 एम एम एच जी होता है। तो समान औसत रक्तचाप 120 180 एम एम एच जी होता है और 120 180 से ज़्यादा रहेगा तो आपका हाई ब्लड प्रेशर, 120 80 से कम रहेगा तो लो ब्लड प्रेशर होगा। तो 120 180 से ज़्यादा यहाँ पे कहाँ पे दिख रहा है, तो 120 80 से ज़्यादा यानी 140 और 90 के आसपास हो जाएगा तो आप हाई ब्लड प्रेशर के मरीज हो जाएंगे। और रक्तचाप का मापन जो है स्फिग्मोमैनोमीटर्स के द्वारा किया जाता है। क्वेश्चन नंबर 7 है, शरीर रचना के अध्ययन को कहते हैं the study of body structure. तो कहाँ जहाँ भी स्ट्रक्चर की बात आए वहाँ आपका हो जाएगा एनाटॉमी यानी शरीर रचना विज्ञान। जहाँ बॉडी फंक्शंस की बात आए दोस्तों वहाँ पे होगा आपका शरीर क्रिया विज्ञान फिजियोलॉजी, याद रखिएगा। क्वेश्चन नंबर 8 है, प्रथम राष्ट्रीय मैराथन दौड़ कहाँ आयोजित किया गया था? Where was the first national marathon held? दोस्तों प्रथम राष्ट्रीय मैराथन दौड़ जो है भारत की पहली मैराथन दौड़ पुणे के डेक्कन जिमखाना में 1918 में हुआ था। तो यहाँ पुणे आपका राइट हो जाएगा। पुणे के डेक्कन जिमखाना में 1918 में हुआ था। पुणे इंटरनेशनल मैराथन वर्ष 1983 से प्रतिवर्ष आयोजित की जा रही है। और प्रतिवर्ष आयोजित कब से हो रहा है? 1983 से, याद रखिएगा। जैसे कि आप जानते हैं मैराथन दौड़ की जो दूरी होती है बयालीस दशमलव एक नौ पाँच किलोमीटर यानी 26 मील 385 गज, और जिसको 1924 पेरिस फ्रांस में मान्यता मिली थी। क्वेश्चन नंबर 9 है, अभ्यास का नियम को और किस नाम से जाना जाता है? तो दोस्तों जैसा कि आप जानते हैं, what by what other name the law of practice known known. दोस्तों जैसा कि आप जानते हैं जो हमारे थॉर्नडाइक है, थॉर्नडाइक ने प्रयत्न और त्रुटि सिद्धांत को आधार बनाकर कई नियमों का प्रतिपादन किया, जिसमें से उन्होंने सीखने के नियम प्रतिपादित किए, जिसमें मुख्य नियम और गौण नियम। मुख्य नियम के अंतर्गत उन्होंने लॉ ऑफ रेडीनेस तत्परता, तत्परता का नियम, लॉ ऑफ एक्सरसाइज अभ्यास का नियम, लॉ ऑफ इफेक्ट्स प्रभाव का नियम, तीन नियम बताए, जिसमें से लॉ ऑफ रेडीनेस यानी कि तत्परता का नियम, जिसे हम तैयारी का नियम और माइंडसेट का नियम भी कहते हैं, यानी कि जो भी सीखने वाला है मानसिक रूप से तैयार है या नहीं। जैसे कि, अ, मानसिक रूप से तैयार करने के लिए हम वार्मिंग अप करते हैं, तो Physical Education में जो वार्मिंग अप है ये आप, आपका लॉ ऑफ रेडीनेस के, अ, तैयारी के नियम के अंतर्गत आएगा। दूसरा नियम है अभ्यास का नियम, लॉ ऑफ एक्सरसाइज। इसको हम उपयोग अनुपयोग का नियम यानी law of use, law of disuse के नाम से भी जानते हैं। तो ऑप्शन नंबर यहाँ पे सी राइट आंसर होगा। इसमें क्या है, किसी चीज़ का हम नियमित रूप से अभ्यास करते हैं, करते रहते हैं तो वो मजबूत होता है, बार बार दोहराने से प्रभाव पूर्ण स्थायी बन जाता है, लेकिन अगर उसको नहीं करते हैं तो वो हमारा धीरे धीरे भूल जाता है, विस्मृति होने लगता है। तीसरा होता है प्रभाव का नियम, या जिसे हम परिणाम का नियम या संतोष का नियम भी कहते हैं, लॉ ऑफ इफेक्ट या लॉ ऑफ सेटिस्फैक्शन। और यह, अ, इसको पुरस्कार या दंड का नियम भी कहते हैं, क्योंकि आप किसी चीज़ से आपको संतोष मिल रहा है तो आप ऊर्जान्वित महसूस करते हैं और अच्छे से करते हैं। जैसे आप पुरस्कार कोई दे रहा है, कोई प्रशंसा आपका कर रहा है, आपको उसमें रुचि है, तो ये संतोष के नियम के अंतर्गत आएगा। असंतोष में या क्या हो जाएगा कि आपका कुंठित व्यवहार हो जाता है, जैसे कोई दंड दे रहा है, कोई भय दिखा रहा है, आपको उसमें रुचि नहीं है, तो ये प्रभाव का नियम होता है। क्वेश्चन नंबर दस है, हमारा हृदय एक मिनट में कितनी बार धड़कता है? How many times does our heart beat in one minute? तो आप सबको पता है बहत्तर बार धड़कता है, ठीक है, तो बहत्तर बार धड़कता है तो क्या हो जाएगा बहत्तर से पचहत्तर बार। जैसा कि दोस्तों आप जानते हैं हमारा हृदय एक मिनट में बहत्तर बार प्रति मिनट धड़कता है, लेकिन जब आप एक्सरसाइज या कोई एक्टिविटी करते हैं उस कंडीशन में एक सौ अस्सी प्रति मिनट धड़कता है। लेकिन जैसे ही आप प्रशिक्षित होते आते हैं रेगुलर एक्सरसाइज करते करते, तो आपका जो हृदय गति हो जाता है एक सौ चालीस, एक सौ पचास हो जाता है, सॉरी दोस्तों चालीस पचास हो जाता है, ठीक है। तो नॉर्मल बहत्तर होता है और एक्टिविटी के समय एक सौ अस्सी, और जब प्रशिक्षित हो जाते हैं तो चालीस पचास प्रति मिनट हो जाता है। याद रखिएगा हृदय बड़ा हो जाता है इसलिए। क्वेश्चन नंबर ग्यारह है, बालक बालिकाओं की भिन्नता का आधार है। What is the basis difference between boys and girls? तो दोस्तों ऊंचाई के आधार पर, मोटाई के आधार पर, विकास के आधार पर, height and thickness and growth के आधार पर ये भिन्नता का आधार नहीं है। ये तो सबका सिमिलर हो सकता है, बट आपका दोनों का भिन्नता का आधार लिंग भेद, जेंडर डिफिशियंस है, जेंडर डिफिशियंस। क्वेश्चन नंबर बारह है, भारत में महिला हॉकी क्लब की स्थापना कब हुई? When was the women's hockey club establish in India? तो दोस्तों भारत में महिला हॉकी क्लब की स्थापना उन्नीस सौ पचहत्तर में हुई। कब हुआ? उन्नीस सौ पचहत्तर में। क्वेश्चन नंबर तेरह है, हॉकी खेल के खेलने की कुल समय अवधि क्या है? What is the total time duration of physical playing a hockey game? तो दोस्तों हॉकी में जो है पहले, अब जो है साठ मिनट का गेम होता है, पंद्रह पंद्रह मिनट के चार क्वार्टर होते हैं, पंद्रह पंद्रह मिनट के जो पहला हाफ होता है उसमें क्वार्टर ब्रेक दो होता है, यानी कि पंद्रह दो पंद्रह, फिर पाँच मिनट का आपका मध्यांतर होता है, उसके बाद फिर पंद्रह दो पंद्रह, यानी क्वार्टर ब्रेक दो मिनट का होता है। क्वेश्चन नंबर चौदह है, कार्य के आधार पर भोज्य पदार्थों को कितने भागों में बांटा गया है? On the basis of functions food items are divided into how many categories? तो दोस्तों कार्य के आधार पर भोज्य पदार्थों को तीन भागों में बांटा गया है। ऊर्जा प्रदान करने वाले जिसमें कार्बोहाइड्रेट एंड वसा आता है, शरीर का मरम्मत, टूट फूट का मरम्मत शरीर निर्माण करने के लिए प्रोटीन है, बॉडी बिल्डिंग फूड, और तीसरा है शरीर की रक्षा करने वाले हैं आपके विटामिन मिनरल्स यानी खनिज लवण।
क्वेश्चन नंबर पंद्रह है, शिक्षा पद्धति, पाठ्यक्रम विधि आदि में सुधार करने में मदद करता है। What helps in improving teaching method, curriculum method etcetera. तो दोस्तों जैसा कि आप जानते हैं, इन सभी में मूल्यांकन करता है सुधार करने में। जब हम कोई परीक्षा लेते हैं, कोई टेस्ट लेते हैं, वो कहाँ तक पहुँचा, उसका परिणाम क्या हुआ, तो फिर उसका मूल्यांकन करते हैं कि कितना प्रोग्रेस हुआ है, अब इसमें क्या-क्या सुधार करने की ज़रूरत है, ये सभी हम इवैल्यूएशन के माध्यम से पता कर पाते हैं, मूल्यांकन के माध्यम से। क्वेश्चन नंबर सोलह है, स्ट्रेन क्या है? What is strain? तो मैंने आपको कई बार बताया हुआ है, स्ट्रेनम मसल्स और लिगामेंट की जो चोट होती है उसको स्ट्रेन या खिंचाव कहते हैं। जो सॉरी दोस्तों, मसल्स या टेंडन की जो चोट होती है उसे हम स्ट्रेन या खिंचाव कहते हैं। जो लिगामेंट की, लिगामेंट क्या करता है, दो हड्डियों को जोड़ों पर जोड़ता है, तो जो लिगामेंट की चोट होती है अत्यधिक खिंच जाती है उसे हम स्प्रेन यानी कि मोच कहते हैं। और जो मांसपेशी टेंडन क्या करता है, कंकाल मांसपेशियों को, स्केलेटल मसल्स को अस्थियों से जोड़ता है। तो जो टेंडन और पेशियों की चोट होती है उसे हम स्ट्रेन या खिंचाव कहते हैं। तो यहाँ पे पेशियाँ का फटना या खिंचाव आपका राइट आंसर हो जाएगा। स्ट्रेचिंग और tearing of a muscles. Question number सत्रह है, हमारे शरीर में ऊर्जा का मुख्य स्रोत क्या है? What is the main source of energy in our body? तो दोस्तों जैसा कि आप जानते हैं, प्रोटीन, एक ग्राम प्रोटीन से nine point two point four point one calorie, sorry दोस्तों, एक ग्राम प्रोटीन से फोर पॉइंट वन कैलोरी ऊर्जा मिलती है। एक ग्राम कार्बोहाइड्रेट से भी फोर पॉइंट वन कैलोरी ऊर्जा प्राप्त होती है। एक ग्राम वसा यानी फैट से नाइन पॉइंट वन कैलोरी ऊर्जा प्राप्त होती है। लेकिन वसा को पचने में छः से सात घंटा समय लगता है ऊर्जा बनने में, जबकि कार्बोहाइड्रेट तीन से चार घंटे में आपको फुलफिल कराता है। तो इंस्टेंट एनर्जी सोर्स होता है, तुरंत ऊर्जा देता है कार्बोहाइड्रेट। इसलिए हमारे भोजन में साठ से पैंसठ परसेंट भाग आपका कार्बोहाइड्रेट का होता है, पंद्रह से बीस परसेंट प्रोटीन होता है और बीस से तीस या पच्चीस से तीस परसेंट आपका वसा होता है। तो ये जो है कार्बोहाइड्रेट जो है हमारे ऊर्जा का मुख्य स्रोत है। क्वेश्चन नंबर अठारह है, इनमें से किस स्थान पर स्किन फोल्ड मापन नहीं किया जाता? तो skin fold measure is not taken in in which of the following place. तो दोस्तों जो स्किन फोल्ड कैलिपर होती है उसको एक दस स्क्वायर करके कितना वो दबाव डाला जाता है, तो इसमें जो है वहाँ पर मापन होता है जहाँ पे पकड़ अच्छा हो, यानी स्किलफुल मापन जहाँ यहाँ पे हथेली पे पाम में नहीं किया जा सकता क्योंकि यहाँ पे पकड़ अच्छा नहीं होगा। यह केवल ऐसे स्थानों पर ही किया जाता है जहाँ की त्वचा ठीक से पकड़ में आ सके, ताकि शरीर में वसा की मात्रा का आकलन किया जा सके।
क्वेश्चन नंबर उन्नीस है, लचीलेपन को शारीरिक स्वास्थ्य के लिए क्यों महत्वपूर्ण माना गया है? Why is flexibility considered important for physical health? तो दोस्तों फ्लेक्सिबिलिटी करने से क्या होता है, हमारी बॉडी में खिंचाव आता है, ब्लड प्रेशर बढ़ता है, अब ब्लड सर्कुलेशन अच्छा होता है, थकान मिटता है। तो यहाँ पे क्या हो जाता है कि मांस या मांसपेशियों को खींचने से बताता, बचाता है। फ्लेक्सिबिलिटी रहेगा आपके बॉडी में तो आप कहीं गिरेंगे अचानक से कोई चोट लगेगा तो आपकी मांसपेशी खींचेगी नहीं, उसमें फ्लेक्सिबिलिटी आ जाएगी, एक स्ट्रेचिंग पावर आ जाएगी। तो लचीलापन मांसपेशी ऊतक की खिंचाव के बाद अपनी सामान्य आरामदायक लंबाई और आकृति में आने की योग्यता हो जाती है। लचीलापन शारीरिक स्वास्थ्य के लिए आवश्यक माना जाता है क्योंकि हमारे माध्यम से, क्योंकि इसके माध्यम से क्रियाओं या गतिविधियों को अधिक विस्तार यानी कि एम्पलीट्यूड ऑफ रेंज के साथ किया जा सकता है। यह मांसपेशियों को खींचने से बचाता है। इसके अलावा यह चोटों से बचाव करने में, आसन को सुधारने में, पीठ के निचले भाग में दर्द को कम करने में सहायक होता है। क्वेश्चन नंबर बीस है, हृदय के किस भाग से महाधमनी जुड़ी होती है? Aorta is connected to which part of the heart? Heart. तो दोस्तों हृदय के जैसे कि चार चेम्बर होते हैं, ऊपर के दो चेम्बर को हम अलिंद कहते हैं आरटीएम, और नीचे के दो चेम्बर को हम निलय कहते हैं यानी वेंट्रिकल। तो जो हमारा महाधमनी होता है, एरोटा होता है, बाएं निलय यानी कि लेफ्ट वेंट्रिकल से जुड़ी होती है, ठीक है, लेफ्ट वेंट्रिकल से जुड़ी होती है महाधमनी यानी एरोटा। महाधमनी एरोटा जो है हृदय से सभी अंगों में रक्त भेजने का कार्य करती है और एरोटा से सबसे पहली शाखा निकलती है मुख्य धमनी महाधमनी। तो जो महाधमनी होती है हृदय की सबसे बड़ी धमनी होती है, हृदय के कक्ष से सीधी जुड़ी रहती है। यह हृदय, यह हृदय, यह महाधमनी क्या करती है, ऑक्सीजन युक्त, हृदय से ऑक्सीजन युक्त यानी कि बाएं निलय यानी कि लेफ्ट वेंट्रिकल से ऑक्सीजन युक्त रक्त इस धमनी और इसकी शाखाओं के द्वारा पूरे शरीर में पहुंचाती है। इसकी पहली शाखा निकलती है कोरोनरी धमनियाँ यानी कोरोनरी आर्टरी, जो हृदय के मसल्स को रक्त संभरण यानी कि रक्त की आपूर्ति करती है। यानी महाधमनी से सर्वप्रथम निकलने वाली शाखाएं हैं दाईं और बाईं कोरोनरी धमनियाँ, जो आगे चलकर उपशाखाओं में विभाजित होकर हृदय के चारों ओर फैल जाती हैं। और फिर दूसरी शाखा निकलती है दाईं और बाईं कैरोटिड धमनियाँ, जो शरीर के सिर और गर्दन के दोनों हिस्सों को खून पहुंचाती हैं। फिर तीसरी शाखा निकलती है दाईं और बाईं सबक्लेवियन धमनियाँ, जो कंधों और भुजाओं को खून पहुंचाती हैं। फिर उसके बाद एरोटा की कई शाखाएं आंतरिक अंगों में प्रवेश करती हैं और उदर में एरोटा दो शाखाओं में बढ़ जाती हैं, दाईं और बाईं इलियक धमनी और फीमोरल धमनी। दाईं और बाईं इलियक धमनी जो होती है पेल्विक क्षेत्र में स्थित अंगों को रक्त पहुंचाती है। ये धमनियां नीचे टांगों तक जाती हैं, जहाँ इसे फीमोरल धमनी कहते हैं, याद रखिएगा।
क्वेश्चन नंबर इक्कीस है, निम्न में से कौन सा कम से कम प्रशिक्षणीय है? Which of the following is least trainable. तो कम से कम प्रशिक्षण की आवश्यकता दोस्तों इसमें होती है आपका गति यानी कि स्पीड या अनुवांशिकी अच्छा निधि भी इसको बोला जाता है। क्वेश्चन नंबर बाईस है, मनोविज्ञान आत्मा का विज्ञान है, किसने कहा है? Psychology is the science science of soul, who said this. तो दोस्तों मनोविज्ञान साइकोलॉजी शब्द यूनानी यानी ग्रीक भाषा से मिलकर बना होता है। ग्रीक भाषा के साइके प्लस लोगस शब्द से मिलकर बना है। साइके मतलब आत्मा यानी सोल, लोगस मतलब अध्ययन यानी आत्मा का अध्ययन। सबसे पहले मनोविज्ञान के आत्मा का अध्ययन मा, माना गया, फिर मन का, फिर चेतना का, फिर वर्तमान में व्यवहार का अध्ययन। मनोविज्ञान को सबसे पहले आत्मा का विज्ञान कहा अरस्तु, प्लेटो, डेकार्ट ने। तो अरस्तु प्लेटो दोनों ने कहा आत्मा का विज्ञान। फिर सोलहवीं शताब्दी में, फिर सत्रहवीं शताब्दी में मन मस्तिष्क का विज्ञान कहा पेम्पोनोजी ने। अठारह उन्नीसवीं शताब्दी में चेतना का विज्ञान कहा विलियम वुंट, विलियम जेम्स ने। फिर उन बीसवीं शताब्दी में व्यवहार का विज्ञान Watson, Woodworth, Skinner, Thorndike, McDougall ने कहा। अशुद्ध मनोविज्ञान कहा वाटसन ने, व्यवहारवाद के जनक वाटसन। तो यहाँ पे आत्मा का विज्ञान अरस्तु प्लेटो दोनों ने कहा मनोविज्ञान को, लेकिन आयोग ने उत्तर माना है आपका, आयोग ने माना है अरस्तु को, ठीक है। तो आयोग ने किसको माना है दोस्तों? अरस्तु को। जबकि बुक में हम लोग पढ़े हैं कि अरस्तु और प्लेटो दोनों ने मनोविज्ञान को आत्मा का विज्ञान कहा है। तो आयोग ने अरस्तु माना है तो आप भी अरस्तु ही मानिए। क्वेश्चन नंबर तेईस है, जवाहरलाल नेहरू कप किस खेल से संबंधित है? Jawaharlal Nehru cup is related to which sport? तो जवाहरलाल नेहरू जो कप है वो क्रिकेट से संबंधित है दोस्तों। यहाँ पे आपको कंफ्यूजन नहीं होना है। जवाहरलाल नेहरू कप क्रिकेट से, जबकि नेहरू ट्रॉफी जो है वो हॉकी और बोट रेस से, और नेहरू गोल्ड कप कहेगा या नेहरू कप तो फुटबॉल से, याद रखिएगा। क्वेश्चन नंबर चौबीस है, निम्न में से कौन सी दवा या रसायन मानव शरीर में आरामदायकता का अनुभव जगाती है? Which are the following drugs or chemicals induce or feeling feeling of relaxation in the human body. तो दोस्तों आरामदायकता या रिलैक्सेशन का अनुभव कराती है, तो इसमें राइट आंसर हो जाएगा कैनाबिनॉइड्स। क्या हो जाएगा? कैनाबिनॉइड्स। ऑप्शन नंबर यहाँ पे सी राइट आंसर होगा। कैनाबिनॉइड्स जो होता है भारत में लगने वाले भांग के पौधों से तैयार किया जाता है। इसमें मैराजुआना यानी गांजा, हशीश यानी भांग आता है। यह चबाकर या धुएं द्वारा लिया जाता है। यह एकाग्र मनोसक्रिय, मन को सक्रिय कर देता है करने वाला, और जिसमें शिथिलता का अनुभव होता है, आरामदायकता का।
एंड दोस्तों इसमें जो आपका ग्लूकोकार्टिकोस्टेरॉइड्स है, यहाँ पे ऑप्शन नंबर डी ग्लूकोकार्टिकोस्टेरॉइड, यह सूजन, दर्द व जलन को कम करता है। इसका संबंध एड्रिनल ग्रंथि के कॉर्टेक्स से निकलने वाले एड्रीनो कार्टिकोस्टेरॉइड से है। इसमें दर्द सहन करने की शक्ति में असीम वृद्धि हो जाती है तथा खिलाड़ी के प्रयास जारी रखने के लिए किया जाता है। इसमें खिलाड़ी ए जो है, जो ग्लूकोकार्टिकोस्टेरॉइड्स है, इसको इंजेक्शन के द्वारा नहीं लिया जा सकता या विशेष परिस्थिति में नाक, चमड़ी, जोड़ व आंखों के रास्ते दिया जाता है। यहाँ पे जो डाययूरेटिक्स है, आप सबको पता है डाययूरेटिक्स किसके काम में आता है। इसको हम वेट रिड्यूसिंग ड्रग ड्रग यानी भार को कम कर, करता है। ये किसको? भार को कम करता है। और यहाँ पे जो आपका बीटा टू एगोनिस्ट है, यह बीटा टू एगोनिस्ट जो है आपका उत्तेजक यानी स्टिमुलेंट्स के अंतर्गत आता है। स्टिमुलेंट्स के अंतर्गत, उत्तेजक के अंतर्गत amphetamine, caffeine, cocaine, ephedrine, methyl hexamine आता है। जो बीटा टू एगोनिस्ट होता है वह औषधि का काम करता है अस्थमा रोगी के लिए। ठीक है, अस्थमा रोगी के लिए बीटा टू एगोनिस्ट औषधि का काम करता है। ये उन पेशियों को शिथिल करती है जो वायु के रास्ते के चारों तरफ होती हैं। और बीटा टू एगोनिस्ट जिसमें सेल्बुटामोल और टर्ब्यूलिन नामक रसायन रहता है और जिसको टैबलेट अथवा इंजेक्शन द्वारा लिया जाता है। और इसके सेवन से, बीटा टू एगोनिस्ट के सेवन से खिलाड़ी कम समय में अधिक ऑक्सीजन ग्रहित करता है, जिससे देर से थकान होता है, यानी कि सहनशीलता इसको बढ़ाता है। क्वेश्चन नंबर पच्चीस है, वातावरण का अर्थ है इन्वायरमेंट मीन्स। दोस्तों वातावरण वह बाह्य शक्ति है जो हमें प्रभावित करती है, ये परिभाषा दिया है ई ए रॉस ने। क्वेश्चन नंबर छब्बीस है, खो खो मैदान की माप क्या है? What is the measurement of kho kho ground? तो दोस्तों पहले उनतीस सोलह था, अब सत्ताईस गुणे सोलह हो गया है, सत्ताईस गुणे सोलह मीटर। खो खो की जो ग्राउंड एरिया है सत्ताईस गुणे सोलह मीटर है, पुरुष सीनियर महिला गर्ल्स बॉयज सभी के लिए, और जूनियर के लिए आपका तेईस गुणे चौदह है। एंड फ्री जोन जो है आपका पहले दो पचहत्तर गुणे सोलह था, अब one point five zero metre गुणे सोलह है। एंड जो पोस्ट लाइन है, पोल लाइन, वो आपका दो पचपन मीटर है। क्वेश्चन नंबर सत्ताईस है, कॉर्नर किक किस खेल से संबंधित है? तो दोस्तों किक शब्द आते ही आप जान लीजिए किससे संबंधित है। जितने भी किक शब्द आएंगे वो फुटबॉल से संबंधित हैं। ठीक है, corner kick, penalty kick, direct kick, free kick, corner flag, forward शब्द आदि सब फुटबॉल से संबंधित हैं।
क्वेश्चन नंबर अट्ठाईस है, चोट लगने पर रक्त को जमाने का कार्य कौन करता है? Who clot blood when there is a injury. तो दोस्तों आप सबको पता है चोट लगने पर जो रक्त को जमाने का काम करता है रक्त बिंबाणु यानी कि ब्लड प्लेटलेट करता है। जैसे कि हमारे शरीर में जो हमारे यकृत बनाता है हिपेरिन नामक पदार्थ, जो हमारे शरीर में रक्त को जमने नहीं देता, रक्त में रक्त को शरीर में तरल अवस्था में बनाए रखता है, यानी यह शरीर के अंदर रक्त को जमने नहीं देता। हेपेरिन जो है हवा के संपर्क में आने पर प्रभावहीन हो जाता है और अन्य तत्व जो रक्त को जमाने वाले हैं वो सब एक्टिव हो जाते हैं, जैसे कि थ्रोम्बोसाइट यानी कि प्लेटलेट्स और रक्त को जमाने वाले तत्व हैं। और प्रोटीन, ब्लड प्रोटीन में आपका फाइब्रिनोजन और प्रोथ्रोम्बिन जिसका निर्माण यकृत यानी लीवर में होता है, यह भी रक्त को जमाने में मदद करता है। और तत्वों में यानी कि मिनरल्स में आपका कैल्शियम जो है वो भी रक्त को जमाने में मदद करता है। विटामिन में विटामिन के जो है इसकी रक्त जमाने में सहायता करता है। क्वेश्चन नंबर उनतीस है, लैंगरहैंस की दीपिकाओं से किस हार्मोन का स्राव होता है? Which hormone is secreted from the islets of Langerhans. तो दोस्तों लैंगरहैंस की दीपिका से अल्फा, बीटा, डेल्टा और एफ कोशिकाएं होती हैं, जिसमें से अल्फा कोशिका, कोशिका से ग्लूकागॉन, बीटा कोशिका से इंसुलिन नामक हार्मोन स्रावित होता है। तो यहाँ पे इंसुलिन आपका राइट आंसर हो जाएगा। इंसुलिन जो है ग्लूकोज को ग्लाइकोजन में बदलता है और ऊर्जा बनाने में मदद करता है, भोजन के ऑक्सीकरण में मदद करता है। अगर इसकी कमी हो जाती है तो ग्लूकोज को ग्लाइकोजन में नहीं बदल पाता है और इस जो ग्लूकोज होता है शर्करा की मात्रा ब्लड में ज़्यादा बढ़ जाता है, जिसे हम हाइपरग्लाइसेमिया कहते हैं, मधुमेह रोग कहते हैं। अगर जब इंसुलिन की मात्रा ज़्यादा हो जाती है बॉडी में तो ज़्यादा मात्रा में ग्लूकोज को ग्लाइकोजन में बदलने लगता है और रक्त में ग्लूकोज यानी शर्करा की मात्रा कम हो जाती है, जिसे हाइपोग्लाइसीमिया कहते हैं। क्वेश्चन नंबर तीस है, वाई एम सी ए क्लब, बालक स्काउट, बालिका गाइड्स किस अभिकरण के अंतर्गत आते हैं? तो ये सब स्वयंसेवी के अंतर्गत आते हैं। क्वेश्चन नंबर इकतीस है, जिम्नास्टिक के वाल्ट स्पर्धा के लिए रनवे यानी धावन पथ की लंबाई कितनी होती है? The length of the runway of vault event in gymnastic. तो दोस्तों जिम्नास्टिक में धावन पथ के लिए जो रनवे होता है महिला पुरुष दोनों के लिए पच्चीस मीटर होता है, जबकि बुक में बीस मीटर दिया हुआ है, तो यहाँ पे पच्चीस मीटर राइट आंसर होगा।
क्वेश्चन नंबर बत्तीस है, तेरह टीमों के नॉकआउट फिक्सचर में ऊपर के हाफ में कितने टीम में रहेंगे? How many teams will be in the top half of the thirteen team knockout fixture. तो जैसे कि नॉकआउट प्रतियोगिता में फिक्सचर डालने की दो विधियाँ होती हैं। अगर इवन नंबर है, सम संख्या है, तो ऊपर नीचे के हाफ में बांटने के लिए एन अपान टू किया जाता है। अगर विषम संख्या है, ऑड नंबर है, तो ऊपर हाफ में N plus one upon two, नीचे के हाफ में N minus one upon two. ऊपर के हाफ में पूछा है तो क्या हो जाएगा, तेरह टीमें हैं तो N plus one upon two यानी तेरह प्लस वन अपान टू यानी चौदह अपान टू यानी सात दूना चौदह, ठीक है। यानी कितने ऊपर के हाफ में टीम रहेंगे, सात, नीचे के हाफ में छः रहेंगे, ठीक है। क्वेश्चन नंबर तैंतीस है, कार्बन डाइऑक्साइड युक्त रक्त कहाँ ऑक्सीकृत होता है? Where is the blood containing carbon dioxide oxidise. दोस्तों यह फेफड़ों में होता है, आप सबको पता है। पल्मोनरी धमनी ले जाती है दाएं निलय से अशुद्ध रक्त को फेफड़ों में, जहां जो है कार्बन डाइऑक्साइड चला जाता है फेफड़ों में, और फेफड़ों से जो एल्वेलाइज होती है वहाँ से ऑक्सीजन आ जाता है रक्त में, जिससे रक्त शुद्ध हो जाता है। और शुद्ध होने के बाद शुद्ध रक्त जो है पल्मोनरी शिरा के रास्ते बाएं अलिंद में आता है, बाएं अलिंद से बाएं निलय में आता है, बाएं निलय से एरोटा यानी महाधमनी के रास्ते समस्त शरीर के अंगों में भेज दिया जाता है। तो दोस्तों ये था आज के सेशन में तैंतीस क्वेश्चंस। I hope कि सभी क्वेश्चंस आपको अच्छे से समझ में आए होंगे। जिस भी क्वेश्चन में डाउट होगा कमेंट में जरूर बताइए और ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को शेयर कीजिए जिससे और लोगों तक वीडियो पहुंच सके। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो प्रैक्टिस में, तब तक के लिए जय।